Hello everyone, welcome to Success with Rai Academy. Current affairs current affairs में आज हम 12 मई 2020 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और इनमें उन्हीं क्वेश्चंस को लिया गया है जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हर क्वेश्चन के साथ आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी बताए जाएँगे जिसे आपको नोट करते हुए चलना है। और इस वीडियो का PDF लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे Telegram channel Success with Rai Academy से मिल जाएगा, आप उसे वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन देख लेते हैं, मदर्स डे कब मनाया जाता है? ये हमारा पहला क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन, मई महीने के दूसरे रविवार को। दुनिया भर में मदर्स डे अलग-अलग तारीखों से मनाया जाता है। भारत में मई के दूसरे रविवार को मदर्स डे के रूप में मनाया जाता है। वहीं यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, न्यूजीलैंड, चीन, जापान, फिलीपींस में यह खास दिन 12 मई को मनाया जाता है। अरब देशों में 21 मार्च को मदर्स डे मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश सरकार ने कारखानों में काम की अवधि 8 घंटे से बढ़ाकर कितने घंटे कर दी है? इसका राइट आंसर होगा सेकंड ऑप्शन 12 घंटे। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कोविड 19 से प्रभावित उद्योगों एवं व्यवसायों को पुनः पटरी पर लाने के मकसद से विभिन्न कदमों की घोषणा करते हुए कहा है कि मध्य प्रदेश में सभी कारखानों में कार्य करने की पाली 8 घंटे से बढ़ाकर 12 घंटे की होगी। उन्होंने प्रदेश में औद्योगिक गतिविधियों को बढ़ाकर रोजगार के अवसरों में वृद्धि, नए निवेश को प्रोत्साहित करने और श्रमिकों के हितों की रक्षा के उद्देश्य से श्रम सुधारों की घोषणा की है। उन्होंने कहा कि कारखानों, दुकानों, ठेकेदारों एवं बड़ी निर्माताओं, बीड़ी निर्माताओं को खोलने के लिए पंजीयन और लाइसेंस का कार्य 30 दिन के स्थान पर एक दिन में होगा। अब इस क्वेश्चन में डिसीजन लिया है मध्य प्रदेश, यानी मध्य प्रदेश राज्य के बारे में डिटेल से जानने के लिए हम भारत का मैप देखेंगे। देखिए ये है भारत का मैप और इसमें मध्य प्रदेश, ये है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की सीमा राजस्थान, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात राज्य से लगती है। इसकी कैपिटल है भोपाल। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान। यहाँ के गवर्नर हैं लालजी टंडन। मध्य प्रदेश जो कि जनसंख्या की दृष्टि से भारत का पांचवां सबसे बड़ा राज्य है और अगर क्षेत्रफल की बात करें तो भारत का दूसरा सबसे बड़ा राज्य है। यहाँ का लिंगानुपात 930 महिलाएँ प्रति हजार पुरुष पर है।
यहाँ की साक्षरता दर उनहत्तर दशमलव बत्तीस प्रतिशत है, जिसमें पुरुष साक्षरता दर अठहत्तर दशमलव तिहत्तर प्रतिशत और महिला साक्षरता दर उनसठ दशमलव चौबीस प्रतिशत है। ये इस क्वेश्चन के इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। हरिशंकर वासुदेवन का निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? इसका राइट आंसर होगा फ़र्स्ट ऑप्शन इतिहासकार। हरिशंकर वासुदेवन यूरोपीय और रूसी इतिहास और भारत रूस संबंध के विशेषज्ञ थे। वह कलकत्ता विश्वविद्यालय में इतिहास विभाग के प्रोफेसर व चीनी केंद्र के निदेशक रहे थे। इससे पहले उन्होंने केंद्रीय सांस्कृतिक मंत्रालय के अंतर्गत Maulana Abul Kalam Azad Institute of Asian Studies Kolkata के निदेशक के रूप में कार्य किया था। उन्होंने कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से स्नातक किया है, जहाँ उन्होंने अपनी स्नातकोत्तर और पीएचडी भी पूरी की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संगठन ने, यहाँ पर होगा कोरोना, महामारी के खिलाफ कमज़ोर देशों के भीतर ज़रूरी चीज़ों के लिए छह दशमलव सात अरब डॉलर की निधि का दान करने की अपील की है? इसका राइट आंसर होगा थर्ड ऑप्शन, संयुक्त राष्ट्र। यह अपील संयुक्त राष्ट्र द्वारा की गई है। संगठन ने आगाह किया है कि यदि इस मदद में नाकाम रहे तो भुखमरी की वैश्विक महामारी फैलेगी और अकाल, दंगे व अधिक संघर्ष का दुनिया को सामना करना पड़ सकता है। संयुक्त राष्ट्र के मानवीय सहायता प्रमुख मार्क लोकॉक ने कहा कि 25 मार्च को संयुक्त राष्ट्र की ओर से की गई दो अरब डॉलर की शुरुआती अपील को इसलिए बढ़ाया गया है क्योंकि आय का कम होना और नौकरियों जाने की घटनाएँ बढ़ इस समय बढ़ी हैं। साथ ही खाद्य आपूर्ति घटने तथा महँगाई व बच्चों को भोजन न मिलने एवं उनका टीकाकरण न होने के साक्ष्य पहले से ही मिलने लगे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? इसका राइट आंसर होगा थर्ड ऑप्शन 9 मई को। विश्व प्रवासी दिवस प्रत्येक वर्ष 9 मई को मनाया जाता है। प्रत्येक साल 9 मई को दुनिया भर में विश्व प्रवासी दिवस मनाया जाता है। इस दिन को मनाए जाने का उद्देश्य प्रवासी पक्षियों के बारे में जागरूकता बढ़ाना और उनके संरक्षण के लिए ज़रूरी अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के महत्व के बारे में देशों को जागरूक करना है। विश्व प्रवासी दिवस की शुरुआत पहली बार साल 2006 में वन्य जीवों के प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण का कन्वेंशन में की गई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन के समर्थन वाले एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक ने किस देश को कोरोना वायरस से निपटने के लिए 3800 यानी अड़तीस सौ करोड़ रुपए का लोन मंजूर किया है? इसका राइट आंसर होगा फ़र्स्ट ऑप्शन भारत। दुनिया में जारी कोरोना वायरस के कहर के बीच तमाम देशों की अर्थव्यवस्था को तगड़ा झटका लगा है। एआईआईबी ने कहा है कि यह लोन भारत सरकार को सार्वजनिक स्वास्थ्य तंत्र को बेहतर बनाने, भविष्य में ऐसा कुछ दोबारा होने से रोकने और ट्रांसमिशन को सीमित करने के लिए किए गए हैं। यह परियोजना चिकित्सा उपकरणों की खरीद, रोग का पता लगाने की क्षमताओं और अनुसंधान को बढ़ाने का भी समर्थन करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। किस राज्य सरकार ने 11 ब्रांड के पान मसाले को 12 महीने के लिए बैन कर दिया है? इसका राइट आंसर होगा थर्ड ऑप्शन झारखंड। झारखंड सरकार ने पान मसाले पर 8 मई 2020 को पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया है। झारखंड सरकार ने पान मसालों के विभिन्न ब्रांडों की जाँच में मैग्नीशियम कार्बोनेट पाए जाने के बाद यह फैसला लिया है। इस संबंध में स्वास्थ्य सचिव राज्य के खाद्य सुरक्षा आयुक्त डॉक्टर नितिन कुलकर्णी की तरफ़ से आदेश जारी किया गया है। पिछले साल राज्यों में इन पान मसालों के 41 सैंपल जांचे गए थे। जाँच में अधिकांश पान मसालों में खतरनाक मैग्नीशियम कार्बोनेट रसायन पाया गया है। मैग्नीशियम कार्बोनेट से हृदय की बीमारी सहित विभिन्न प्रकार की बीमारियाँ होती हैं। अब ये स्टेप लिया गया है झारखंड सरकार द्वारा। तो झारखंड के बारे में जानने के लिए हम भारत का मैप देखते हैं। देखिए, ये है भारत का मैप और इसमें झारखंड, ये है झारखंड। झारखंड की सीमा बिहार, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल राज्यों से लगती है। यहाँ की कैपिटल है रांची। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, झारखंड के मुख्यमंत्री हैं अर्जुन मुंडा और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं द्रौपदी मुर्मू और यहाँ की कैपिटल आपको बता दी गई है रांची। झारखंड जो कि जनसंख्या की दृष्टि से भारत का चौदहवां सबसे बड़ा राज्य है और क्षेत्रफल की दृष्टि से ये भारत का सोलहवां सबसे बड़ा राज्य है। लिंगानुपात यहाँ का नौ सौ सैंतालीस महिलाएँ प्रति हज़ार पुरुष पर है। यहाँ की साक्षरता दर है छाछठ दशमलव इकतालीस प्रतिशत, जिसमें पुरुष साक्षरता दर है छिहत्तर दशमलव चौरासी प्रतिशत और महिला साक्षरता दर है पचपन दशमलव बयालीस प्रतिशत। ये इस क्वेश्चन के इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं।
मूडीज इन्वेस्टर्स सर्विस ने मौजूदा वित्त वर्ष के लिए भारत की आर्थिक वृद्धि दर के अनुमान को घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? इसका राइट आंसर होगा सेकंड ऑप्शन शून्य प्रतिशत। मूडीज के मुताबिक भारत की सकल घरेलू उत्पाद अर्थात जीडीपी कम रहेगी। कोरोना वायरस के वजह से देश की अर्थव्यवस्था का संकट बढ़ता जा रहा है। मूडीज ने अपने नए पूर्वानुमान में कहा है कि वित्त वर्ष 2020-21 में भारत के सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी की वृद्धि शून्य रह सकती है। इसका मतलब है कि देश की जीडीपी की स्थिति इस वित्त वर्ष में शून्य रहेगी। एजेंसी ने हालाँकि वित्त वर्ष 2021-22 में वृद्धि दर के 6.6 प्रतिशत पर पहुँच जाने का अनुमान व्यक्त किया है। मूडीज ने पिछले महीने के अंत में कैलेंडर वर्ष 2020 में जीडीपी वृद्धि दर का अनुमान घटाकर दशमलव दो प्रतिशत कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाया जाता है? इसका राइट आंसर होगा सेकंड ऑप्शन 11 मई। यह दिन भारत की विज्ञान में दक्षता एवं प्रौद्योगिकी में विकास को दर्शाता है। इस दिन राष्ट्र गौरव के साथ साथ देश अपने वैज्ञानिकों की उपलब्धियों को भी याद करता है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय इस दिन प्रत्येक साल राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाता है। प्रौद्योगिकी एवं विज्ञान मंत्रालय के द्वारा उनके विभाग में विभिन्न कार्यक्रम आयोजित कराए जाते हैं। इस दिवस को तकनीकी संरचनात्मकता, वैज्ञानिक जाँच और विज्ञान के एकीकरण में किए गए प्रयास के प्रतीक के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने प्रवासियों को राहत देने और सरकारी योजनाओं और नौकरियों से प्रवासियों को जोड़ने हेतु प्रवासी राहत मित्र नामक ऐप लॉन्च किया है? इसका राइट आंसर होगा फ़र्स्ट ऑप्शन उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा। यूपी सरकार के अनुसार इस ऐप को लॉन्च करने का उद्देश्य इन मजदूरों को विभिन्न योजनाओं का लाभ दिलाना है। साथ ही ऐप की सहायता से मजदूरों के स्वास्थ्य पर निगरानी रखने में भी सहूलियत होगी। सरकार ने विभिन्न विभागों द्वारा आपस में सूचना का आदान प्रदान कर इन प्रवासी नागरिकों के रोज़गार और आजीविका के लिए नियोजन एवं कार्यक्रम बनाने में मदद मिलेगी। इस ऐप की मुख्य विशेषता यह भी है कि इसमें ऑनलाइन के साथ साथ ऑफलाइन भी काम कर सकते हैं। अब ये निर्णय लिया गया है, ऐप लॉन्च किया गया है उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा। तो उत्तर प्रदेश के बारे में जानने के लिए हम भारत का मैप देखते हैं।
देखिए, ये है भारत का मैप और इसमें उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश की सीमा उत्तराखंड, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार राज्य के साथ साथ नेपाल देश से भी लगती है। यहाँ की कैपिटल है लखनऊ। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ। यहाँ की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश जो कि जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है, यानी पहले स्थान पर है, और क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का चौथा सबसे बड़ा राज्य है। यहाँ का लिंगानुपात 908 महिलाएँ प्रति हज़ार पुरुष पर है। यहाँ की साक्षरता दर की अगर बात करें तो वो है सड़सठ दशमलव अड़सठ प्रतिशत, जिसमें पुरुष साक्षरता दर है सतहत्तर दशमलव अट्ठाईस प्रतिशत और महिला साक्षरता दर है सत्तावन दशमलव अट्ठारह प्रतिशत। तो ये आज का 12 मई 2020 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। इस वीडियो का PDF लिंक आपको हमारे Telegram channel success with Rai academy से मिल सकता है। आप उस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको और भी PDF प्रोवाइड कराए जाएँगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।